हेलो मैं हूँ वैभव और मैं आपका इस कोर्स सर्चिंग सौर्टिंग एंड ग्राफ अल्गॉरिदम्स में बहुत स्वागत करता हूं हम लोग इस कोर्स में काफी कुछ सीखने वाले हैं और देखो मैं honestly बोल रहा हूं मैं इस कोर्स में कुछ ज्यादा टेकनिकल टर्म से नह करूँगा अच्छे से आपको समझाने का ठीक है तो इससे पहले हम आगे भरे और जाने की क्या एल्गॉरिदम है क्या सर्चिंग सौर्टिंग है क्या ग्राफ एल्गॉरिदम से जो की और काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है हमें यह जानना जरूरी है कि हमारा जो बेस ह है वो स्ट्रॉंग है की नहीं ठीक है तो हमारा बेस क्या है यहां पर डेटा स्ट्रक्चर और एल्गॉरिथम्स ठीक है तो सिंपल भाषा में आपको समझा देता हूं तो सपोज आपके पास एक क्वाइन है है ना तो क्वाइन के हम लोग जनरली कितने साइड होते हैं एक है एक सेकंड साइड होता है है अना आगे पीछे होता है तो आप समझ लोग हो कि जो हमारा डेटा स्ट्रक्चर है ठीक हैठ या लिख दिया है औरęd ऐल्गोरिदम है या अ अल्गॉरिधम्स उसको मैने लिख दिया है यह दोनो क्या है पता है इसा है इमेजन कर लो यह दोनो one coin लिख देता हूं तो यह दोनों साइड है आपके एक ही coin के क्या करता है यह चाहरों देख लेते हैं अगर हम इन दोनों को pair up कर दे मतलब की अच्छे से include कर दे कहां पर program में अपने जहां पर हम अपना code लिख रहे हैं ठीक है दन हमें क्या मिलेगा value मिलेगा यह question हम इसे pair up करके program में लिख दे तब तो हमें कोई coins मिलने वाला है नहीं तो यहां पर value है क्या तो यहां पर value और कुछ नहीं हमारा desired output है अब desired output क्या हो सकता है कुछ भी हो सकता है वह हम आके जाके देखेंगे ठीक है अब देखो ऐसा जरूरी नहीं है कि दोनों को pair up करके यूज करने से हमें कोई value मिलेगा ऐसा नहीं है हम हो सकता है कि सिर्फ data structure ही यूज करके value ले रहे है या सिर्फ algorithm ही यूज करके value ले रहे है सब depend करता है जिस हिसाब से question दिया होता है ठीक है तो चलो data structure देख लेते हैं क्या है data structure हम जब भी दिमाग में सुनते हैं सबसे पहले हमारी दिमाग में आता है array ठीक है array आता है फिर link list आता है फिर tree आता है फिर graph आता है in fact मैं graph को ठीक से लिख देता हूं और जो इस course में मैं mostly जादा use करने वाला हूं in fact graph section में वो है dictionary अब देखो आप लोग जो लोग c++ और java वाले हो राइट उसमें c++ में बोलते हैं हम लोग उसे dictionary को unordered map and java में बोलते हैं hash map in fact map dictionary इसले लिखा हूं क्योंकि आप लोग समझ गए हो गए मैं ये course को पूरे अच्छे तरीके से python में समझाने वाला हूं python 3.7 या python simply 3 बोल सकते हो ठेक है तो python मैं क्यों use करना python जैसे कि या आप लोग सबको पता होगा या आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूं तो python काफी easy to use language है और human readable है अब देखो यहां पर confused मत करना human readable से कि आप बोलोगे अच्छा मैं तो c++ में लिखता हूं या मैं तो java में लिखता हूं या मैं तो c में लिखता हूं तो मेरा भी तो code human readable है मैं भी तो के आ रहे हैं ओके तो चलिए मैं यह भी बता दिया कि मैं python use करने वाला हूं और data structure समझ लिए हैं तो आप जानते algorithms क्या क्या हैं तो जैसे मैंने आपको बोला है कि मैं सर्चिंग sorting और graph algorithm को पढ़ाने वाला हूं तो algorithm एक basic समझ लेते होता क्या है ठीक है तो अगर सपोज मैं आपको बोल दूँ कि आप मेरे को दो positive number input करके दे दो और उसको add करके हम में result चाहिए ठीक है तो क्या हो सकता है इसका approach देखते हैं तो algorithm के algorithm कुछ होता नहीं एक basic steps है कुछ steps है जिसके मदद से आपका अच्छा output आता है और बाद में जाके हम लोग यह भी पढ़ेंगे कि algorithm को optimize कैसे करते optimize queue हो सकता algorithm ज्यादा space ले रहा हो या हो सकता हो time ज्यादा ले रहा हो अगें यहां पे आप इतना confuse मत होना कि space और time में क्या बोलना हो तो space and time भी एक इसे हम बोलते space and time complexity यह भी काफी एक important factor है वो आगे वाले वीडियो में आपको अच्छा से समझा दूँगा तो अभी बस आप focus करूं मैं क्या बोल ला हूं तो algorithm कुछ steps है जिसको आप करोगे तो आपको एक desired output आएगा ठीक है तो जैसे मैंने आपको एक example बोला कि आपको दो number add करने और result मेरे को fetch करके दे दो ठीक है तो देखते हैं क्या है approach तो मैं क्या करूंगा first step में कि get the first number जब यह हो गया and यहां पर मैं क्या करूंगा get the second number फिर मैं यहां पर plus जो की क्या है हमारा arithmetic operator है ठीक है तो इससे हम क्या करेंगे plus कर देंगे है तो basically हमारे जो one and second step में था उसे हम plus कर देंगे in fact मैं plus के जएके three भी डाल सकता था ठीक है अब fifth में हमारा क्या आएगा output output क्या है basically हमारा fourth step है in fact मैं step ठीक से लिख जेता हूं तो अब देखो हुआ क्या कि यहां पर हम लोग simply कोई first number लिए then second number suppose first number five था second number minus three था तो मैंने उसको add किया यहां पर बिनफर्ट अड़ नहीं कर रहे हैं यहां पर आप अम लोग add कर रहे हैं तो यहां पर basically five plus of minus three जो कि हमारा output देगा fourth step अला क्या है output five plus of minus three which is nothing but five minus three and output देगा two but अगर आप यही सोचों अगर मैं आपको बोल दूं कि मेरे को दो positive numbers दो और उसको add करके दो ठीक है तो चलो देख ले तो उसका अप्रोच क्या होगा तो मैं अभी के लिए से यहां पर remove कर देता हूं जो भी मैंने numbers लिया था और आप ध्यान देना मैंने अभी क्या बोला मैंने बोला कि हमें दो positive numbers input दो positive numbers not negative क्योंकि यहां पर मैं एक negative लिया था minus 3 5 तो था positive उसका कोई problem नहीं था बट मैं एक minus 3 लिया था इसका क्या अप्रोच हो सकता है हलका सा change होगा algorithm मैं यहां red से माग करता हूं get the first number अब यहां पर इफ नेगेटिव ask again थेक है काफी आसान यहां पे भी same चीज़ if negative ask again एकदम simple और आप यह बोल सकते हैं लूप बन गया है ask again से यह वापस जाएगा step पर यहां पे भी ask again से यह वापस जाएगा step पर मैं यहां पे भी कर सकता था है रोबट ठीक है यहां पे कर दिया मैंने तो अब क्या हो गया get the first number तो suppose मेरा first number आ गया यहां पर मैंने five ले लिया ठीक है तो इसे मैं इंफार्ट से लिख देता हूं first number मैंने यहां लिख दिया suppose 10 और यहां पर मैंने second number लिख दिया suppose minus 50 पर यहां पर क्या लिखा है कि if negative जो कि हां में नेगेटिव है then ask again अच्छा ठीक है मैं वापस से पूछता हूं इससे तो ठीक है मैं यहां पर क्या करता हूं कि यहां पर मैंने बोल दिया minus five फिर यह वापस यहां पर गया if negative ask again ठीक है मैं वापस से यहां पर जाऊंगा और यहां लिख देता हूं suppose 3 तो क्या यह नेगेटिव अगेन है ना नेगेटिव नहीं है तो 10 प्लस 3 यहां पर अब मेरे को क्या देगा 10 प्लस 3 अब मेरा आउटपुट क्या जाएगा 13 देखो यह यहां पर यहां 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 पर क्या समझा रहा हूं कि दो नंबर एक कर रहे हो नहीं कर रहे हो तो यह हमारा basic building block है कि हां बड़े बड़े algorithm को सीखने से पहले जानना चाहिए कि क्या हो रहा है जो सकते हैं अब आपको याद ना बोला था कि optimization भी बोला था algorithm का तो आप एक छोटा optimization बतायता हूं कि इतना बड़ा लिखने से ना यह मैं इसे highlight कर देता हूं in fact green से कि यह इतना लिखने से ना मैं एक line लिख सकता हूं यहां पर यह दो लूप बना दिया है ना जो मैंने यहां दो step लिखा है और फिर एक get the first positive number और similarly मैं second step को लिख दूँ get the second positive number तो अब यहां पर काफी self-explanatory है कि हां मैं user से positive number मांग रहा हूं तो user कभी मेरे को minus में दे गई नहीं यहां पर भी minus में नहीं देगा वो हमेशा positive देगा 1 दे दे 111 दे दे and so on ठेक है तो यह ही है कि यहां पर मैंने क्या कर दी optimize कर दिया optimize करने से क्या हुआ मेरे थो step यहां पर reduce हो इसकंद थाए और यहां-पर optimize कर दिया और तो आपको des यह मतलब data structure and algorithm का एक basic कुछ concept पता चला होगा और हाँ मैंने जैसे आपको बोला कि मैं Python में code करने वाला हूं तो यह आपके लिए कोई problem होने वाला नहीं है कि अगर आप C++ में लिख रहे हो जावा में लिख रहा हो ना तो आप उसको खुद ही जब मैं लिख रहा हूं तो आप